सलाम आदाप स्वागत है आपका मिठला लाइब 24 पे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हर खबर सबसे पहले आप तक पहुँचे कुरोना की दूसरी लहर का कहर अब दम तोड़ने के कगार पढ़ है अगर हालात ऐसे ही रहे तो एक लंबी मुड़त से बंद पढ़े स्कूल कॉलेज छे जुलाई से खुल जाएंगे पहले कॉलेज खुलेंगे या एस्कूल खुलेंगे या फिर कोचिंग संस्थान खुलेंगे यह सारा फैसला अभी सरकार को करना बाकी है खुलेंगे तो कैसे खुलेंगे? कुरोना से सुरक्षा की क्या शर्ते होंगी? इन सब मुद्दे पर सरकार में मन्थन चल रहा है लेकिन इतना तै है कि 6 जुलाई से चरम बंद धंग से ही सही खुलने जरूर लगेंगे हालाकि इस से पहले कुरोना की पहली लहड के दम तोड़ने के बाद सरकार ने पहले कॉलेजों एवं विश्विद्यालों को खोलने की अनुमती दी थी इसके बाद 9-12 का च्छा तक के स्कूलों को चरम बंद धंग से खोला गया था पहले बच्चों को केवल अपने सिख्षकों से मार्ग दर्शन के लिए स्कूल जाने की अनुमती दी गई थी उसके बाद स्कूलों को पूर्ण धंग से खोल दिया गया था अगस्त से दिसंबर तक चरमबंध धंग से स्कूल कॉलेज खुल पाये थे जन्वरी, फरवरी और मार्च महीने केवल स्कूल संचाली थी हुए थे कि एक बार फिर कोरोना की दूसरी लहर ने कहर धाना शुरू कर दिया था 14 अप्रेल से स्कूल कॉलेजों के शटर गिर गये थे इसके बाद तो 5 मई से पूरी तरह लोगडॉन ही घोशित हो गया था लेकिन अब सिख्षा मंतरी विजय कुमार चौधरी ने ट्वीटर हैंडल से जानकारिक दी है कि यदि एस्थिती ऐसी ही रही तो 6 जुलाई से सिख्षन संस्थाओं को खोला जाएगा